नमस्कार दोस्तों, Speed gyan में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह वीडियो सभी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। आज का सेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, भारतीय रेलवे ने कब तक सभी ब्रॉड गेज मार्गों के विद्युतीकरण का लक्ष्य रखा है? ऑप्शन ए है 2020, बी है 2021, सी है 2023 और डी है 2024। तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी 2023। और अगर ब्रॉडगेज की बात करें तो इसकी चौड़ाई कितनी होती है? ब्रॉडगेज की ब्रॉडगेज की चौड़ाई होती है 1.676 मीटर, ठीक है, यानी कि 1676 मिलीमीटर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पारदर्शी तरीके से भूमि अधिग्रहण के लिए भूमि राशि पोर्टल लॉन्च किया है? ऑप्शन ए है कृषि मंत्रालय, बी है नीति आयोग, सी है सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय और डी है केंद्र सरकार। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय। और ये किसके अंडर में है? ये है नितिन गडकरी के, नितिन गडकरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गूगल क्लाउड इंडिया का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है करण बाजवा, बी है देवाशीष पांडा, सी है विराट कोहली और डी है अमिताभ बच्चन। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए करण बाजवा। और ये पहले क्या थे? ये पहले थे आईबीएम में मैनेजिंग डायरेक्टर, बाद में ये गूगल क्लाउड इंडिया का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया। अगला क्वेश्चन है, 2020 के अनुसार जारी की गई वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में कौन कौन टॉपर रहा है, यानी कि कौन टॉपर रहा है? ऑप्शन ए है डेनमार्क, बी है भारत, सी है अमेरिका और डी है फिनलैंड। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी फिनलैंड, ठीक है। और ये कौन से महाद्वीप का देश है? ये है यूरोप महाद्वीप। इसकी रैंकिंग रही है फर्स्ट। और अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया की कौन सी रैंकिंग रही है? इंडिया की रैंकिंग रही है 144वीं। कितने में से? 156 देशों में से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने कितने साल में हर राज्य की राजधानी में एक फॉरेंसिक प्रयोगशाला स्थापित करने की घोषणा की है? ऑप्शन ए है 1 साल, बी है 2 साल, सी है 3 साल और डी है 4 साल। तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी 2 साल, यानी कि हर 2 साल में हर राज्य में फॉरेंसिक प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सात ज्वालामुखी शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन है? ऑप्शन ए है प्रणय मित्तल, बी है प्रतीक जोशी, सी है राजेश कुमार और डी है सत्यारूप सिद्धांत। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सत्यारूप सिद्धांत। और कहाँ के हैं ये? ये हैं कोलकाता, यानी कि पश्चिम बंगाल। ठीक है, सात ज्वालामुखी शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय सत्यारूप सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सीबीडीटी बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन ए है एस के गुप्ता, बी है के एम प्रसाद, सी है उपयुक्त दोनों और डी है के ए के मूलचंद। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी कि एस के गुप्ता और के एम प्रसाद दोनों। अगर सीबीडीटी की फुल फॉर्म की बात करें तो सीबीडीटी की फुल फॉर्म क्या है? The central board of direct taxes. अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पहचान डेटाबेस में चेहरे का सत्यापन करने वाला पहला देश कौन सा है? ऑप्शन ए है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, बी है भारत, सी है चीन और डी है सिंगापुर। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी सिंगापुर। और राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति है यहाँ के हलीमा याकूब। और मुद्रा है यहाँ की, मुद्रा है सिंगापुर डॉलर। ठीक है, और राजधानी है यहाँ की सिंगापुर सिटी, ये हमें याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस पड़ोसी देश ने no mask no service policy launch की है? ऑप्शन ए है नेपाल, बी है बांग्लादेश, सी है थाईलैंड और डी है पाकिस्तान। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी बांग्लादेश। और बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। ठीक है, और मुद्रा क्या है यहाँ की? मुद्रा की बात करें तो मुद्रा है टका। और पीएम कौन है यहाँ से? यहाँ से पीएम है शेख हसीना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत ऊर्जा मंच के चौथे संस्करण का विषय क्या था? ऑप्शन ए है बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा भविष्य, बी है भविष्य के लिए ऊर्जा बचत, सी है भारत का सुरक्षित ऊर्जा परिदृश्य और डी है कल के भारत के लिए स्वच्छ ऊर्जा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा भविष्य, बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा भविष्य। और 26 अक्टूबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पीएम नरेंद्र मोदी ने इसके ऊपर भाषण दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, 2022 में निसार उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए इसरो के साथ किस एजेंसी ने सहयोग किया है? ऑप्शन ए है नासा, बी है जाक्सा, सी है रोस्को और डी है ईएसए। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए नासा। नासा कहाँ की एजेंसी है? ये है American space agency, American space agency. और जाक्सा की अगर बात करें तो जाक्सा कहाँ से है? जाक्सा है जापान की स्पेस एजेंसी। और रोस्को कहाँ से है? रोस्को है रसिया की स्पेस एजेंसी। और ईएसए, ईएसए का मतलब है यूरोपियन स्पेस एजेंसी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किसकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? ऑप्शन ए है मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, बी है महात्मा गांधी, सी है सुभाष चंद्र बोस और डी है जवाहरलाल नेहरू। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। और ये क्या थे? ये थे आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री। ठीक है, आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री। और उन्नीस सौ बानवे में मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया था। और ये जो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस है कब मनाया जाता है? ये 11 नवंबर को। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी का उपग्रह लॉन्च किया है? तो ऑप्शन ए है यहाँ पे फ्रांस, बी है भारत, सी है संयुक्त राज्य अमेरिका और डी है चीन। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी चीन। चीन की राजधानी क्या है? चीन की राजधानी है बीजिंग, है ना। और राष्ट्रपति कौन है यहाँ के? राष्ट्रपति है सी जिनपिंग। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन थंडर 2020 किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है वन पारिस्थितिकी प्रणालियों को बचाने के लिए, बी है बाढ़ के खिलाफ उपाय प्रदान करना, सी है वन्यजीवों के अवैध व्यापार के खिलाफ सख्त रुख और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, वन्यजीवों के अवैध व्यापार के खिलाफ सख्त रुख, ऑपरेशन थंडर। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 12 नवंबर, बी है 13 नवंबर, सी है 14 नवंबर और डी है 11 नवंबर। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी 14 नवंबर। और 14 नवंबर को क्या मनाया जाता है? 14 नवंबर को बाल दिवस भी मनाया जाता है, है ना। किसके जन्मदिन के उपलक्ष्य में? जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला सैंडलवुड संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? ऑप्शन ए है मैसूर, बी है बेंगलुरु, सी है चेन्नई और डी है मैंगलोर। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए मैसूर। मैसूर कहाँ पे है? ये है कर्नाटक में। ठीक है, और कर्नाटक की राजधानी क्या है? कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 जीता है? ऑप्शन ए है सादात रहमान, बी है मोहम्मद अली, सी है दिव्या मालूम और डी है कैलाश सत्यार्थी। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए सादात रहमान। ये सादात रहमान है, कहाँ से है ये? ये है बांग्लादेश से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बच्चों के लिए किस राज्य में दुनिया का पहला ट्रॉम पुस्तकालय शुरू किया गया है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, बी है पश्चिम बंगाल, सी है उड़ीसा और डी है कर्नाटक। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। सीएम कौन है पश्चिम बंगाल से? सीएम है ममता बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, एशिया की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल को किस जिले में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन ए है औरंगाबाद, बी है महाराष्ट्र, सी है मध्य प्रदेश और डी है उत्तर प्रदेश। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी महाराष्ट्र। ठीक है, और जो कपड़ा मिल है वो कितनी जगह में है? वो है 30 एकड़ में। ठीक है, और कितनी लागत आएगी इसके ऊपर? इसके ऊपर लागत आएगी लगभग 100 करोड़ रुपए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ अपनी पहली शिखर सम्मेलन बैठक आयोजित की है? ऑप्शन ए है लग्जमबर्ग, बी है चीन, सी है बांग्लादेश और डी है फ्रांस। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए लग्जमबर्ग। ये कहाँ का देश है? ये ये है यूरोप महाद्वीप का देश, ठीक है। और मुद्रा है यहाँ की यूरो, ठीक है। गाइज अगर गाइज अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे जो भी वीडियोज़ हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करें। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, वर्ष 2020 का बुकर पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शन ए है अवनी दोषी, बी है डायके कुक, सी है माजा और डी है डगलस स्टुअर्ट। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी डगलस स्टुअर्ट। और ये किसके दिया किसके लिए दिया जाता है? ये ये दिया जाता है साहित्य के लिए, यानी कि बुकर पुरस्कार किसके लिए दिया जाता है? साहित्य के लिए। और इनकी बुक थी ये सुगी बैन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में युद्ध अभ्यास सीट मैक्स 20 कहाँ हुआ है? ऑप्शन ए है बंगाल की खाड़ी, बी है अंडमान सागर, सी है हिंद महासागर और डी है लक्षद्वीप। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी अंडमान सागर। अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? ऑप्शन ए है पर्यावरण और ऊर्जा, बी है व्यापार और निवेश, सी है सभी को 21वीं सदी में अवसर प्रदान करना और डी है महिला सशक्तिकरण। तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी सभी को 21वीं सदी में अवसर प्रदान करना। और ये जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था ये पंद्रहवा कहाँ पे हुआ था? ये ये हुआ था सऊदी अरब, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? ऑप्शन ए है चीन, बी है मलेशिया, सी है सिंगापुर और डी है जापान। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी मलेशिया। मलेशिया की राजधानी क्या है? राजधानी है वहाँ की कुआलालंपुर, यानी कि कुआलालंपुर। और मुद्रा है वहाँ की रिंगिट, रिंगिट। अगला क्वेश्चन है, 2023 में जी ट्वेंटी नेताओं के शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शन ए है ऑस्ट्रेलिया, बी है भारत, सी है चीन और डी है कनाडा। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी भारत।
अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना निम्नलिखित में से किस मंत्र मंत्रालय के किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? ये कटा यहाँ पे। ऑप्शन ए है कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, बी है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम उद्यम मंत्रालय, सी है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय और डी है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, यानी कि M O F P I, यानी minister of food processing industries government of India. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने शुक्रयान मिशन के लिए सहयोगात्मक योगदान दिया है? ऑप्शन ए है रूस, बी है फ्रांस, सी है स्वीडन और डी है उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, यानी कि रूस, फ्रांस और स्वीडन तीनों देशों ने शुक्रयान मिशन के लिए सहयोगात्मक योगदान दिया है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने अपने बचत खाता ग्राहकों के लिए एसएमएस शुल्क माफ किया है? ऑप्शन ए है State Bank of India, B है यूको बैंक, सी है बैंक ऑफ बड़ौदा और डी है H D F C bank. तो राइट आंसर है यहाँ पे option A State Bank of India, यानी कि एस बी आई। और चेयरपर्सन कौन है इसके? चेयरपर्सन है रजनीश कुमार, ठीक है। और एस बी आई का हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है मुंबई में। और कब बना था ये? एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन। अगला क्वेश्चन है, किसने आईपीएल 2020 का शीर्षक प्रायोजन अधिकार जीता है? ऑप्शन ए है सैमसंग, बी है रेडमी, सी है रियलमी और डी है ड्रीम इलेवन। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, ड्रीम इलेवन। और ये आईपीएल का कौन सा संस्करण हुआ था? ये हुआ था तेरहवा, ठीक है। कहाँ पे हुआ था? अबू धाबी, यूएई में, अबू धाबी, ठीक है। और किसने जीता ये टाइटल? ये जीता मुंबई इंडियंस ने। कौन सी बार जीता? पांचवी बार। किसको हराकर जीता ये? ये जीता दिल्ली कैपिटल्स को हराकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2020 में किसने सुरक्षा के लिए ड्रोन आधारित निगरानी प्रणाली का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए है भारतीय रेलवे, बी है सुरक्षा मंत्रालय, सी है कृषि मंत्रालय और डी है स्वास्थ्य मंत्रालय। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए भारतीय रेलवे। और अब आरपीएफ है, जो आरपीएफ है उसका नया नाम क्या कर दिया है? आरपीएफएस, यानी कि पहले जो नाम था रेलवे पुलिस फोर्स, अब क्या कर दिया है? रेलवे पुलिस फोर्स सेवा, एस और लगा दिया है यानी सेवा।
ठीक है, और रेलवे मंत्रालय किसके, रेल मंत्रालय कौन किसके अंडर आता है, यानी कि रेल मंत्री कौन है? वो है पीयूष गोयल। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2020 में अंतरिक्ष सहयोग पर भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? ऑप्शन ए है अमेरिका, बी है जापान, सी है इटली और डी है नाइजीरिया। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी नाइजीरिया। नाइजीरिया की राजधानी क्या है? राजधानी है एबुजा। ठीक है, और कहाँ पड़ता है ये? ये पड़ता है पश्चिमी अफ्रीका में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? ऑप्शन ए है महेंद्र सिंह धोनी, बी है राहुल द्रविड़, सी है रविंद्र जडेजा और डी है सौरव गांगुली। तो राइट आंसर है महेंद्र सिंह धोनी। हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। अगला क्वेश्चन है, 2021 में आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? ऑप्शन ए है भारत, बी है न्यूजीलैंड, सी है ऑस्ट्रेलिया और डी है अफ्रीका। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए भारत। ठीक है, और यह यह जो आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप है ये 2020 में होना था। ठीक है, लेकिन कोविड के कारण इसको स्थगित कर दिया गया और 2021 में करवाने का निर्णय लिया। अगला क्वेश्चन है, मई 2020 में डब्ल्यू एच ओ के <clears throat> तिहत्तरवें सत्र में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? ऑप्शन ए है नरेंद्र मोदी, बी है डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह, सी है अमित शाह और डी है एस जयशंकर। तो राइट आंसर है यहाँ पे option B doctor Harshvardhan Singh. क्या है ये? ये है हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के मिनिस्टर, यानी कि minister of health and family welfare. अगला क्वेश्चन है, 2020 में भारत में होने वाले फीफा अंडर 17 महिला कप को कब तक के लिए टाल दिया गया है? तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी 2025 तक। ठीक है, ये कोरोना की वजह से रद्द कर दिया गया है, यानी कि 2020 का जो संस्करण होना था वो कोरोना की वजह से रद्द कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन ए है मनोज आहूजा, बी है इंदु शेखर, सी है विजय मित्तल और डी है नवनीत सरोहा। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए मनोज आहूजा। ठीक है, और ये किसकी जगह लेंगे? ये लेंगे अनिता करवाल की। ठीक है, और ये 1990 के ओडिशा ओडिशा कैडर के आईएएस रहे हैं, 1990 के ओडिशा कैडर के आईएएस। अगला क्वेश्चन है, 2020 में फेड कप हार्ट अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? ऑप्शन ए है साइना नेहवाल, बी है पीवी सिंधु, सी है सानिया मिर्जा और डी है जोसना चिनप्पा। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी सानिया मिर्जा। और कौन सा खेल खेलती है ये? ये खेलती है लॉन टेनिस। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सभी सरकारी कर्मचारियों के स्थानांतरण पर रोक लगाई है? ऑप्शन ए है हरियाणा, बी है मध्य प्रदेश, सी है आंध्र प्रदेश और डी है उत्तर प्रदेश। तो राइट आंसर है यहाँ पे option D Uttar Pradesh. CM है यहाँ के योगी आदित्यनाथ। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में उनतीस प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है? ऑप्शन ए है HDFC bank, B है State Bank of India, C है एक्सिस बैंक और डी है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी एक्सिस बैंक। और इसका पुराना नाम क्या था? पहले इसका नाम था यूटीआई यानी यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया। ठीक है, एमडी एंड सीईओ कौन है? MD and CEO, MD और सीएन है अमिताभ चौधरी। ठीक है, और कब बना ये? ये बना 2 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पीटरबर्ग जलवायु संवाद के ग्यारहवें सत्र में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? ऑप्शन ए है प्रकाश जावड़ेकर, बी है निर्मला सीतारमण, सी है डॉक्टर हर्षवर्धन और डी है अमित शाह। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए प्रकाश जावड़ेकर। और ये मंत्री हैं किसमें? मानव संसाधन विकास मंत्रालय, यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी कौन करेगा?
ऑप्शन ए है भारत, बी है जापान, सी है श्रीलंका और डी है सर्बिया। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी सर्बिया। सर्बिया कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है दक्षिण यूरोप में, ठीक है। और राजधानी है यहाँ की बेलग्रेड, बेलग्रेड। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का नया सचिव किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है संजय कोठारी, बी है नरेंद्र तोमर, सी है कपिल देव त्रिपाठी और डी है राहुल मिश्रा। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी कपिल देव त्रिपाठी। और कहाँ के हैं ये? ये हैं यूपी के मिर्जापुर जिले के, मिर्जापुर जिले के, ठीक है, रहने वाले हैं। और पहले क्या थे? आईएएस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हुई फोर्ब्स 2020 के अरबपतियों की सूची में कौन टॉपर रहा है? ऑप्शन ए है बिल गेट्स, बी है मुकेश अंबानी, सी है मार्क जुकरबर्ग और डी है जेफ बेजोस। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी जेफ बेजोस, ठीक है। और किसके संस्थापक हैं ये? अमेजोन के, ठीक है। स्थापना को कब हुई? स्थापना हुई थी 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे। हेडक्वार्टर है इसका वाशिंगटन डीसी, यूएस में। अगला क्वेश्चन है, 2020 में सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर खिताब किसने जीता है? ऑप्शन ए है विराट कोहली, बी है जोफ्रा आर्चर, सी है पैट कमिंस और डी है बेन स्टोक्स। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी बेन स्टोक्स, ठीक है। कहाँ के रहने वाले हैं ये? इंग्लैंड के, ठीक है, इंग्लैंड के लिए खेलते हैं। ये है एक ऑलराउंडर प्लेयर, ठीक है। विराट कोहली है इंडिया से और जोफ्रा जोफ्रा आर्चर है, ये है, ये भी क्या है? इंग्लैंड से, ठीक है। और पैट कमिंस है ऑस्ट्रेलिया के। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला दुनिया का पहला देश बना है? ऑप्शन ए है नॉर्वे, बी है फिलीपींस, सी है आइसलैंड और डी है अफ्रीका। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी फिलीपींस। और कहाँ का है ये देश? ये है, इसकी लोकेशन है दक्षिण पूर्व एशिया, ठीक है। राष्ट्रपति है यहाँ के, राष्ट्रपति है यहाँ के रोड्रिगो दुतेर्ते, रोड्रिगो दुतेर्ते। और मुद्रा है यहाँ की फिलिपीनी पेसो, फिलिपीनी पेसो। अगला क्वेश्चन है, कौन सा रेलवे स्टेशन पाँच स्टार रेटिंग हासिल करने वाला देश का पहला रेलवे स्टेशन बना है? ऑप्शन ए है Anand Vihar railway station, B है इंदौर रेलवे स्टेशन, सी है कोंकण रेलवे स्टेशन और डी है गोदावरी रेलवे स्टेशन। तो राइट आंसर है यहाँ पे option A Anand Vihar railway station. और कहाँ पर है ये? ये है यूपी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश एशिया का नंबर वन स्पोर्ट्स टेक देश बना है? ऑप्शन ए है चीन, बी है सिंगापुर, सी है नेपाल और डी है भारत। तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी भारत। अगला है, उन्नीसवें एशियाई खेल किस वर्ष आयोजित होंगे? ऑप्शन ए है 2021, बी है 2022, सी है 2023 और डी है 2024। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी 2022। और जो उन्नीसवें एशियाई जो खेल हैं ये कहाँ पर आयोजित होंगे? ये होंगे चीन। अगला क्वेश्चन है, देश की सबसे बड़ी नर्सरी किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है राजस्थान, बी है झारखंड, सी है मणिपुर और डी है आंध्र प्रदेश। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। सीएम है यहाँ के वाई एस जगन मोहन रेड्डी। राजधानी राजधानी अमरावती, विशाखापत्तनम, हैदराबाद और करनौल। चार। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में महाभारत अनुसंधान केंद्र बनाया जाएगा? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, बी है उत्तराखंड, सी है हिमाचल प्रदेश और डी है हरियाणा। तो राइट आंसर है यहाँ पे option A Uttar Pradesh. CM है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है यहाँ के आनंदीबेन पटेल। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे जो भी वीडियोज़ हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you.